तू तो बहुत ही ज्यादा मतलबी निकला सुल्तान कुछ लाग के सोने के लिए हजारों जिंदगी खत्रे में डाल दी काम अभी पूरा नहीं हुआ है बर्दन में कि यूरा ऊंभी ने के लिए काम फटार को कि नांभी व्यार्ण ही शेका फटव्ला बादाव युंटा निंदधा प्रत्रे काम युआधा बनलल्डंगी शिंददधा उव्ल्तान कि युआ सुल्तान कि युआ सुल्तान कि अब फटार प्रओंगा, कि झाल अब भी घजए भीछ जए भीछ कि अब़ों। तू दिलेर भी है और दरिया दिल भी तेरा नाम सबसे उपर होगा सुल्तान करें इस पेक्टर चाहन कम इन अर्जेंटली इसका जोब तो आगनिल सावी देश्वेश्र जिए पॉझी शॉड़ें फॉर्ट करें इस्फेक्टर चाहन कौने को आया है अरे जलने दें बॉंबे को मैं यहां से हिलने वाला नहीं तुझे क्या लगता तो इसमें क्या होगी अब इसका जवब तो अगनेल साब भी दे सकते हैं सार क्या हो अगनल साब को होश आ गया है अज़िए सर क्या हो सर कौन था वो किसनी की यह सब आप उसका नाम बताई है सारी जिन्दगी सलाकों पर सर पठक के रोएगा वो सर बोलिए सर कौन था वो क्या नाम उसका एकनल विल्सन कि मैंने तहकीकात कर ली है इसके पीछे किसी का आतने मतलब मतलब यह कि नोंने आत्मत्या करने की कोशिश की थी क्या पक्वास कर रहे हो तुम सर्वाण ना तो गाड़ी में कोई डेंट है ना डेमेज हुए और गाव बताना तु तुमें पड़ेगा एक देल इतना बड़ा कदम क्यों उठाया तुमने खुदकुशी करने की कोशिश क्योंकि तुमने आज जब मुझे तुम्हारी सबसे ज़्यादा ज़रुत पड़ी तो तुम कमजोर पड़ गए फर्स से भाग रहे थे या डर गए फर्स स नहीं सर अपने आप से भाग रहा था और मैंने जिस मुश्किल में शेहर को डाला है कि मुझे मौत पी असानी से नहीं आएगी जो भी शेहर में हो रहा है अगनिल उसकी वज़ा तुम नहीं हूँ तमाकों की आवाज में दफन है बंबई और इस सब की वज़े मैं हूँ एक आदमी की बुनियाद हिलाने चला था आज देखिये पूरा शहर हिल गया है कौन आदमी किसकी बात कर रहे हो तुम सुल्तान मिर्जा सुल्तान मिर्जा? इस कहानी की शुरुवात सुल्तान से ही हुई थी सुल्तान मिर्जा आजादी के साल दो साल बाद ही मदरास में एक जबरदस्त बाड आई अपना सब कुछ कवां कर वो दो हाथ का लड़का पंबई आ गया अगर वो बाड़ ना आती तो शायद बंबई को सुल्तान नहीं मिलता और सुल्तान को बंबई समंदर किनारे गोदी में उसे काम मिल गया थे सुना है कि सारा देन कोईले के बीच काला होने के बाद उसे चाराने मिल जाया करते थे उस चोटी से उमर में भी सुल्तान को दिल जीतने का हुनर अच्छे से आता थे तु मेरे को भीग देगा तो खुद क्या खाएगा दुआ आपकी दुआ खाऊंगा आप बड़े हैं ना तो आपकी दुआ से मैं एक बड़ा इंसान बन सकता हूं जेब खाली है तेरा और बाते सुल्तानों वाली करता है बस उस तेन उसका नामकरन हो गया सुल्तान उसकी कम उमर और मासूम जहरे ने उसका बहुत साथ दिया मजदूर से मालेक पनने का सफर शुरू हो गया था मचली की टोकरी में छुपके आया हूँ बच्चा एक दिन समुंदर पर राज करेगा किसे पता था पर यह मुमकिन हुआ क्योंकि वो सिर्फ एक ही बात पर कायम रहता था सुल्तान हमें पठान के साथ नहीं देना चाहिए दुश्मन है वह हमारा जब दोस्मना के काम हो सकता बैट्रेक तो पर दुश्मन के बनाएं ट्रक में छह लाग का सोना है पुलीस को मालूम है कि यह सोना शहर में पहुंचेगा जरूर इसलिए शहर के हर रास्ते पर कडिना का बंदी है माल आप तक पहुच जाएगा लेकिन यह सब होगा कैसे जैसे तू हुआ था उपरवाले के दुआ से थोड़ी मेहनद से और बहुत सारी लगन से काम जाएगा करेंगे कोलिया है करेंगे करेंगे कोली है कर दो कर दो झाल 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 तू तो बहुत ही ज्यादा मतलबी निकला सुल्तान कुछ लाग के सोने के लिए हजारों जिन्दगी खत्रे में डाल दी। काम अभी पूरा नहीं हुआ है बर्दन। झाल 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 कर देम को मैं ताहित। अ हब फटेलों। कर दो जब हो बयां एलग थो खाल कर दोके झाल जब कर देक हम झाल कर दो कदो लोल्ट करुड ये लोल्ट कि अ वोल्ट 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 कर दो, कर दो! तू दिलेर भी है, और दरिया दिल भी, तेरा नाम सब से उपर होगा, सुल्टान. सुल्टान को बंबई से प्यार हो गया था, वो नहीं चाहता था कि बंबई की सड़कों पर दहशत पहले. इसलिए उसकी पठान, विश्णू, वर्दन और वर्गिस से मुलाकात सुरूरी थी. लड़के सब के तेज हैं, बाजूँ में सभी के दम हैं, अगर हम आपस में लड़ेंगे, तो नुकसान हम सब का है. सोच लो, बात खतम करनी है, या कहानी शुरूरू. तू कहना क्या चाहता है, सुल्टान? कौन सी चौकी में सबसे जादा सलाम होता है, वर्दन? दारावी. तो पर ठीक है, दारावी चौकी से लेके परेल चौकी तक, हम ऐसे कोई आपके काम में दखल नहीं देगा. सुल्तान, ये बटवारा में मन्जूर ना होतो. मैं चाहता था कि हम सब अपने अपने धन्दे में बड़े बने. लोग, काट लो एक दूसरे को. हम सब आपस मिला डेंगे तुसरे पुलिस का काम असान होगा. हमारा नहीं. जब तो उस बना के काम हो सता है पठाम भाई, तो फिर दुश्मनी क्यों करें? टूंगरी चौकी से लेकर साइन चौकी तक, आपका. वर्गिस भाई, कुलाबा चौकी से लेकर तारदेव चौकी, आपका. सुना है, आप बहुत तेज़दा है रंग्रेजी बोलते हो, वाग काम आएगी. बैंडर चौकी से लेकर वर्से हुआ चौकी, विश्नु आपका. पुलिस चौकी के हिसाब से शेहर बाट रहे हो, सुल्तान. सुल्तान, सारा शेहर तो हम लोगों में बाट दिया, खुद के लिए क्या? वैसे तो पूरा बंबई ही मेरा है, और दंदे के लिए मुझे जमीन की जरुत नहीं. समुंदर है ना मेरे पास. यह समुंदर ही है, जो हिंदुस्तान को बाकी मुलकों से मिलाता है. इसके लिए रुपे कबजा कर लिया, तो हमारा जहास कभी नहीं डुपेगा. जिन्दा थे वो लोग, जिनमें हालात बदलने की हिम्मत थी. जिस चीज पर हमने रोक लगाई, उसी चीज की उन्होंने समग दिन शुरू कर दी. उन लोगोंने उपर चड़ने के लिए कानून को ही अपनी सीड़ी बनाए. दागा साथ, छे मिल के मालिक हैं? भाई से जगड़ा हो गया. ये काम तो पुलिस का है. पैसा तो बहाँ भी देने हैं. आपको भी? मैं और काम पैसे के लिए नहीं करता है. जैसे एसे मेरा जोर बढ़ता जाएगा, तर्या कम होता जाएगा. तब दिखाऊँगा. जितना मेरा भाब मुझे आज मारेगा, सब चुक्त्या कर दूँगा. सूथ समेथ. बुक्तेश साले. ऐसी कौन सी जरूत है तेरी शोयब जो पूरी नहीं होती? बोल! बोल! ना तेरी आखों में शर्म है, ना माफी. आखे नीची कर! आखे नीची कर! आज मैं तेछे सीधा करके छोड़ूंगा छोयब. खान, क्या कर रहे भाई? पांच ठपड़ मार चुए तो मुझे. अब जाने भी दू. बच्चा ही तो है. बच्च और सूथ के साथ चे. बच्चे बच्चे में सुल्तान बनने की चाहती. पर सुल्तान की दिल में एक ही नाम था. रहाना. इस कहानी की सबसे खुबसूरत और एहम कड़ी. रहाना. बहुत बहुत मबारक हो मैड़म जी. आपने तो कमाली कर दिया. एक मौका मुझे भी दीजिए. और मेरी फिल्म भी कर लीजिए. हमारी मैगजीन के पार्टी में आने का बहुत बहुत शुक्रिया. आपने बच्चमन में भी काम किया और आज भी आप एक काम्याब हिरोईन हो. इतनी लंबे इनिंग्स रहाना जी. कैसा लग रहा है? बच्फिल्म में काम करती थी तो लगता था सब खेल है. और आप काम कर रही हूं क्यूंकि खेलने क्यूं मन नहीं रही. इस पार तो तुम बेस आक्टर सवाट चीत कई हो. लेकिन इस बात पर स्यादा मत इतराना. मेरी आने वाली चार फिल्में काका के साथ है. जानती हो उन्हें लोग क्या कहते हैं? सूपरस्टार. मैं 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 लास्ट क्वेशन आप सब की ड्रीम गर्ल हैं आपका ड्रीम मैं कौन है? ना कोई सूपरस्टार और ना कोई जूबली स्टार. मेरा ड्रीम मैं वो होगा जो साथ सेकिंद मेरा दिल चीत ले. ए चंदरू कड़ी रोक गड़ी रोक. और यहान जी आगए पिंद दिलओं एक नट गाई परे पाले बाल मिलने जा रहे हैं खाली आत मज जाना है अगुआ चारा ने काए साफ कि यह तो बड़ा है यह मेंगा होगा अरे साब कोई भू ढ़ालो सब चारा नेका है सोच यह दुनिया का अखरी अम्रूद है इसके बाद कोई और अम्रूद नहीं होगेगा अब यह कितने का है चार रुपए कि अगुझम कि मम्ताइब से इसे ऊपने हाथों से बाने अपर है さलीम के ऐस में फूल नहीं अम्रूद रहता अभी कितने का है तो आख शाली शोच अड़ू ए जाली से लनीफ में खाया था अब यह कितने का है चार सो रुपए यहां, चार सुरूबे एक कुर्सी ले आओ कुर्सी आने तक यहां आराम कर लो जब तक तुम चैसे मर्द दुनिया में है और तो को आराम कहा ज्यादा छुईमी बनने की जरुरत नहीं है खुली किताब हो एक दो पन्ने हम पढ़ लेंगे तो क्या फर्क पढ़ जाएगा फाइदे में रहोगी, समझी तुम शराफत का पाट पढ़ लो तुम्हारे लिए वो ज़्यादा जरूरी है आपके लिए एक छोटा सुत्वफा कबूल कीजिए ए कौन है तू कि अधे पूरे चारसोर रुपए का भी अरे देखो भाई देखो रहाना जी के चाहने वाले उनके लिए उनके लिए चारसोर रुपए का पेरू लेके आuencia आज रहात का नग्यादा है मैरे सथ को अम लेट तुम्हारा दिमाग घड़ाब हो गया रहाना जी अब अब जो शायर बंद कर अपनी मेफिल नहीं तो अभी शमा बुजा दूंगा तेरी में क्या यह क्या कर रहा हूं तुम दिल लगा रहा हूं तुम जुबान लड़ा रहे दिमाग तो नहीं खराब हो गया जानते तुम किससे बात कर रहे हो देखिए तेरी दो-चार फिल् सुटान भाई गलती होगे मुझे वहां के एक्टिक नहीं आती सुल्थार बाई चुप अज रात आट बजे मैं आपका इंतिसार करूँगा आपकी सबसे पसंदिता चखा पर सुल्थान जी सुल्थान जी एड नहीं आणा जी चुप कि एक सराज्म कर दुटे की सुल्था को यह मतली है, युब लगयो तु कि आलोका जिंदमे में बात बंगई इसकमर्णक्यक बंतन इसक यह हुब डही, जात बन गई सपने तेरी चाहतों के सपने तेरी चाहतों के देखता हूं अब कई दिन है सोना और चान्दी रात बन गई यकीन नहीं ओरा लेकिन यकीन था कि आप सर उड़ाएंगी सुल्तान मिर्जा राइट आप यह कैसे आपको कहा तो था कि आपकी पसंद की जगा पर इंतिजार करूंगा, तो कर रहा हूं आपकी सुई अभी भी वही अटकी होई है, इस बात को तो 15-20 दिन हो गए ना अधरा, अधरा दिन से यह इंतिजार कर रहा हूं और रोज आलू को भी खा रहा हूं और आज करेला और कीजिए, मुझे वह भी बहुत पसंद है इसमाइल, एक करेला आज भी आप किसी के कहानी सुनने आई हैं या हमारी कहानी आगे बढ़ेगी बेसबरात में जबान भी जला लेता है और खाने का मज़ा भी नहीं ले ले पाता एक बात कहूं जब जब कोई हीरो आपको पर्दे पर चूँता है तो मैं आगे बंद कर लेता हूं ऐसा क्यों पता नहीं जब भी आप पड़े पर रोती हैं मैं कुर्सी पर रोता हूं ऐसा क्यों पता नहीं वो फिल्म अनपड़भाब जब आप हीरो से कहती हैं कि मैं तुम्हरे बच्चे की माँ बनने वाली हूं तुमा कसम आप पेट से लग भी नहीं रहती और मैंने बच्चे का नाम भी सूच लिया था क्या मैं आपको इक पर चूँ सकता हूं ऐसा क्यों मैंने हमेशा आपको टिकट लेकर देखाए आज आप मेरे सामने बैठी है तो देखना चाहता हूं कि यह सच्छा हैं सबना कौन है तुम? सुल्तान मिर्जा नाम तुम्हे जानती हूं और इसका असर भी देख चुके हूं लेकिन सुल्तान मिर्जा है कौन? बताने अभी हमत के नाप ऐसा क्यों जनम दिन मुबारक हो तुम्हारी के कोई दिक्ष्णवी है जिससे तुम्हे समझने में आसानी हो जाए ऐसा क्यों? तुमने कहा था तुम्हारे जनम दिन का जशन है यहां तो सिर्फ हम ही दोनों है मैंने सुनाया कि दो लोग मिलके घर बना लेते हैं हम जशन नहीं मना सकते वैसे भी आज पहली बार में अपना जनम दिन मना रहा है ऐसा क्यों? आज से पहले कोई ऐसा मिला ही नहीं जिसको मेरी पैदा होने की खुशी हो जनम दिन की खुशी तो मुझे भी कभी नहीं हुई बहुत सारे लोग आते थे बहुत सारे तौफों के साथ जिनकी कीमत मुझे चुकाने पड़ती जो मुझे मन्सूर नहीं था आज मैं इस वक्त को याद करती हूं तो सपने भी खिनौने आते हैं तीन तौफे लाएं हूं तुम्हारे लिए हर तौफे के साथ एक पहली है हल कर लोगी तो तौफा तुम्हारा पहला तौफा पच्पन से आज तक तुम कभी इसके अंदर कभी बाहर ऐसी चीज चेल नहीं हाद कड़ी सफेद कमेज जैसी तुम्हे पसंद है तुम्हे रंगों से परेज है क्या रंगों से परेज नहीं काले से बैर इस बैर की वज़े? बच्पन काली रातों में गुजरा और जवानी काले कामों में गोदी में काम करता था कोईला भरता था क्रेम में बस वो काला कोईला मेरी रग रग में बस गया यहां तक कि आखे खुली रखो तो आसू भी का ले और बंद करूं तो सपने भी का ले तब से इन पलकों का रहा हम नहीं मेरा दूसरा तोफा इसमें ऐसी चीज है जिसे तुमने आज तक अपने गले से दूर रखा है कानून का पंदा टाय है तुमने आज तक मुझे टाय पहने हुए देखा है तुमने मुझे अमरूत खाते हुए देखा है लाए ना मेरे लिए तीसरी पहली तुम रहने दो इसमें घड़ी है खोल के देख लो कैसी है क्या हुआ अच्छी नहीं लगी अच्छी है लेकिन चलनी रही अच्छी यह अपनी मर्जी से नहीं चलती कलाई पे पहनिये आपके नब्स के हिसाप से चलेगी यह नब्स के हिसाप से चले तो ठीक है नब्स इसके हिसाप से नहीं चले चीए इसी दौरान मेरी पोस्टिंग बंबई में हुई बंबई रात की बाहों में रहता है और रात की बाहों में रहते हैं कुछ खतरनाकी रादे कुछ खतरनाक लोग आप अच दो है कि अच वांच कि रखवाली करें बांधरा अच पहली बार सरी रास्ते पर मिले हो तो मैं यसी तरफ जा रहा हूं बैठो अभी यह तिखो हाह, प्रीमा अबबबब ख्या अब बाकी ड्यूटी आज ही किये तो पिर कलपे रखे अज का काम कलपर छोड़ूंगा तो आज बुरा मंगा आज जाएगा चले करें काम बता हुँ यह लो साप कर दो कर दो करें है अई कुम मात करा कि लुक्राइब घाल करता है… कि आत Kelow, अ एन कियृ के रिखाइब फर तुम चाहते क्या हता ह३ा N fac civil Rights जहते को जाते क्या था छोल न गुर, देख तु बट पिठट गया है इस हाल एक हर बनी जा सकता वो घर देख रहा हैं वहां जा पेल बजा डॉक्टर बुला और दर्वाजा खोल के रख चर तो है कि उपकोन आगे इसमें राज कुछ अरे देखो नों क्या हुआ है अरे भूंपान है इस पार्च तो पार्च तो पार श्रूड पार फो तो अ कर दो वो कर दो जब सकते हैं यह काफी भारी है क्यासा लगा मैं वो दिखाना ये ये लेटिस डिजाइन है अच्छा है पर समझ में नहीं आ रहा है तुझे यहार समझ में नहीं आ रहा है और मुझे तुम निकल यहां से क्या चल निकल शोहिब क्या कर रहे हो माम आप रुखे आप रुखे अगर अभी नहीं तो जो पैन करा ये वह जेवर भी यहीं छोड़ कर जाएगी यह क्या बत्तमीजी है अप्लीज बैठे यह देखे यह और नहीं पेस्ति करवानी हमें अपनी माम मरने की हो म क्युक्त आपकरे और जुन जृन अखरी गेनिकली मैम मैं तुम कभे ने सुधरूगे के ओमर सुधरने की नहीं पिगडने कि इतना भी मत पिग्रो कि सुधरना मुश्किल हो जाएगी तो यह कि मंभी ठीक तरह से बिगडा बही नहीं और तोने सुधार ना शुरू कर दिय बातें मत बनाओ, काम बोलो, क्यों आए हूँ है, बेचना है, पेनाना है, किसे, इसे, तुमें, किसके गले से निकालकर हमें पेनाने लाए हूँ है, क्या खा तुमने, हाँ, तुमें क्या लगता है कि मैं चोर हूँ हाँ, लोकों के गले काटता है पिरता हूँ, जा मुझ नहीं देरो तुमें, शोयब, ठीक है, नाराज मत हो तो, हाथ छोड़ो मिला, हमने छोड़ दे तो कहां जाओगे, शोयब, शोयब, क्या करे हो, बिगड़ना शुरू कर र शोयब, शोयब, शोयब जाो, हओ, आदो, घंनल तुमें क्राईम को रोगनाने, खाथ में करना है, माफिया बॉंबे में हैं और बढ़ते जा रहे हैं अगर उन्हें नहीं रोका गया तो फिर कोई कुछ नहीं गर भाएगा सिर्फ पांच लोग जो ठीक से पड़े लेखे भी नहीं है मगर फिर भी पूरा शहर इनके कभजे में हैं जहां दूरदर्शन नहीं यह लोग वहां भी है कोई आपसे दुश्मनी हो सकती थी मगर सुल्तान ने कभी बढ़ने नहीं थी वोस्ते उन सब को अलग करके एक कर दि उससे भी ज्यादा मशूर बात ये है कि आजकल ये सुल्तान मिर्जा के बहुत करीब है बागी सब छुपके काम करते हैं और सुल्तान के बारे में रोज अकफारू में चपता है तुम खुद सोचो आजका नौजवान जिसे चोटी मुटी नौक्री पानी के लिए बड़े बड़े पापड बेलने पड़ते हैं उसके लिए सुल्तान मिर्जा खुदा है एक बार उसके रस्ते पर चलो बंगला गाड़ी फिर्म स्टार सब मिल जाएगे जुर्म के रास्ते कितने ही मखमली क्यों ना हो सर खतम तो जेल के कंबल में होते है इसे जेल तक पहुचाना अजया आसान नहीं है काड़ी चाहे कितनी भी तेज हो सर उसे रोकने के लिए एक कील काफे है जी विट ने सर गुट लग रामू मोती कहां चलेगे सब के सब घर में लाइस क्यों नहीं है कट किसने कट बोला फुल लाइट्स ओए मेरे होते हुए कट किसने बोला कैमेरा जब कर लो ये शील कोड़ो सब कुछ लगाम करते हैं आप और कौन है अप पहले आप कट बोलते हैं फिर आप डिरेक्शन देते हैं आप आखिर हो कौन ये फिल्मी सीन नहीं है सरकारी सीन है और इसे डिरेट करने के लिए सरकार ने मुझे अपॉइंट किया ACP, Agnell, Wilson Bombay Police बंद करो इसब, चलो मैडम लाइन में खड़े होने से मना कर रही है यह मैडम नहीं है मुर्ली, बॉस सुल्तान मिर्जा की चहेती तो सुर्त उचे होंगे ही यहां रुबाब दिखाने से क्या फार्दा यह मिजास अगर सुल्तान मिर्जा के सामने दिखा तो माने मुझे पुरा यकीन है कि मेरा मिजाज और मेरा मेसेज दोनों सुल्तान मिर्जा तक पहुंची जाएंगे हमारे पास पुक्ता सबूत है कि रहाना की हर फिल्म में इसके यार सुल्तान मिर्जा का पैसा लगा है अब यह पैसा सुल्तान ने कोई दूद बेच के तो कमाय नहीं है तो गयर कानूनी पैसे से बनी हुई फिल्म में भी गयर कानूनी बंद कर दो यह सब उन नहीं पाइसा प्लीज ऐसा मत कीजिए देखिए मेरा लाखों का नुक्सान हो जाएगा फिल्म अगर दुबारा शुरू करनी है तो अगली बार ऐसा कलाकार लेना जिसका स्मगलरों के साथ उतना बैठना ना हो और भी बैतर होगा कि वो उनसे नफरत करते हूं वरना फिल्में शुरू तो होंगी उने खतम नहीं होने दूगा चलो बंद कर अब किसी की लोकेशन तो किसी की स्क्रिप्ट नहीं फैनल होती और कभी हीरो डेत नहीं देता है तो आज भी शुटिंग कैंसल ठीक है कि अधिनल साफ को पता भी नहीं लगा और रेक्दम से पता साफ है दस पैसे के अकभार ने बड़े ओफिसर की इजट को उचाल दिया अब सर अब क्या करेंगे ट्रांसफर या रिजाइन कौन तुम क्या सर कौन है तू स्वहल खान नाम नहीं पहचान बता इंसपेक्टर सुहल खान बंबे पुलिस क्राइम रांच बीवी के साथ बाजारू के साथ गुजारता या बीवी के साथ बीवी के साथ सर तंक खातो दू पूलिस की लेता या डिश्वत किस-किस की लेता है सर इसका इल्जाम कोई नहीं लगा सकता मुझ पर माबाब के साथ बत्तमीजी करता है उनके साथ सर क्या बात कर रहे हैं दोजक्त में थोड़े ही नहीं जाना है मुझे जब तु कोई गलत काम नहीं करता इंस्पेक्टर सोहेल खान बंबई पुलिस क्राइम प्रांच तो एक उंडे की हरकत पे ताली क्यों बजा रहे हैं आज के बाद सुल्तान मिर्जा का नाम सुनकर तुमारा खून नहीं खौला तो धंडा कर दूँगा सबको तो ना ट्रांसफर ना रिजाइन विछवाड़े बैलात मार के भाहर निकाल दूँगा सुल्तान ते लिए चाल तो काम कर गई लेकिन बाजी अभी बाकी है मुझे एक सुराख एक मौका एक मौरा चाहिए तुझे ख़तम करने के लिए अगर मैं तेरा बाप नहीं होता ना तो इस वक्त तेरे पर मुकदमा चल रहा होता और सालों तक जेल में सड़ता तू उस लड़के ने तुझे देख लिया था पर मैंने मैंने बात गुमा दी मैंने कहा कि मेरा बीटा ऐसा नहीं कर सकता घूर भूर कि सड़ आज रात तू जेल में ऐसे काम का यही एंजाम है बैठ्ट अबबा कि क्यों आ गई अकल ठीकाने अपनी अकल देखिए कि ताल आखुला चुड़ दिया तेरी तो कि अच्छी चीज है लेकिन अगर हद से बढ़ जाये तो खुद को जला देती है परफ की तरह ठंडा रहने का भी क्या फाइदा साब तोड़ी दे रकड़े फिर पिगर ले जो खुद नहीं पिखलते उन्हीं को पिखलाने के लिए कानून बनाए कानून तो मुझे अपने बाप जैसे ही लगता है कमजोर लाचार करीब चुकर बत्तमीज यही अपका कानून हाँ एक तमाचा चार बात एक राथ हवालात एक मशोरा है अगर किसी चीज की लट पड़ जाए तो वो लट आदमी की पहचान बन जाते है पहचान ही तो बनानी है न सब और शेर में करना है क्या है चाहे वो रास्ता गलत ही क्यों ना हूँ रास्ते की परवा करूँगा तो मन्जिल बुरा मन जाएगी बात करते ना मेरा बेटा हाथ से निकल गया है, कल खुद मैंने उसको जेल में बंक किया है, मेरी बात सुनता है निये, बिगड़ता जारा सुल्टान भाई, अगर आप, मैंने सुचा था, आप कुछ कर देंगे तो, अपनी तरह वर्दी और वतन की कसं दिला दो, उसके बस की बात ही निये, सुल्टान भाई, गरम घून है, किसी की बात सुनता ही नहीं है, मैं इसलिए आपके पास हाया, सुल्टान भाई, जिंदगी भर, मैंने किसी से कुछ नहीं मागए, सिर्फ एक बार, आप अगर मेरी आपके पास्तान भाई, किसी एक में लगवा दीजे, लड़के की जिंदगी सुधर जाएगी तेरे बाप ने आज से अभी रश्वत नहीं लिए यह उधारे कमा कर चुका देना और अपने बाप का नाम रोशन करना आएंदा कोई शिकायत नहीं आनी चाहिए कोशिश करूंगा कम से कम आपको तो खुश्च रख सकूंग शोयब की मदद करने के लिए आपका शुक्रिया अपना और इसका चालुए भाई शुक्रेश शुक्रेश शही लोगोसे पहचान बनालिये शुयब आप तो तेरी मंजिल भी तुझे मिले जाएगी क्या खान अठारा सान में तुने कभी प्रसाद नहीं खाया और अज भगवानी बदल लिया हमारी तस्वीरे किचके अपनी दुकान में लगा लेना शुयब कभी जरवत पड़े तो दोनों एसे एक भगवान चिल लेना तुम्या क्या कर जो सुबहे सुबही दुकान से बागाए पाके नहीं आया है पहली बोनी करके आया हूं तेरे ले गिफ्ट पिले काया हूं तदो यहां सब के सामने चल कोने में चल चल ना है चल ना है कि लड़कियों के लिए कौन सी दुकान से तफाल आते नहीं मालूम तुम्हें क्यों इस पर क्या खराब ही है हम चल चाकना भी लेख आया हम कें यऊ से नहीं ला सकते थे वह तो जननम दिर में खाते हैं ना वह नहीं हुए यह पैदा नहीं हुआओ निए एक मंदास को ताज मेहला और उस्री को यह सब कुछ तुझे मेरे प्यार के कदर नहीं है पता है मेरे दोस्त है पुतल दे के किता खोशत है तो जाओना आपनी दोस्तों के पास उनकी साथ पियो हम पर ही महर्वानी कियो कि लड़कियों जैसी खुशी बनाई नहीं न मैंने जिन गालों को चुमना तवनी को गिला कर दिया हाँ चल मार मुझे मार लेकिन रो मत मार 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 तुस्रे कालबे मार किया प्यार में हलकाल का मारती है सोर से मारना तुम हमेशा मुखे की तलाज में रहते हैं ना जो मुखा छोड़ दे वो कैसा मत यह डूंगरी एक जौला मुखी की तरह है सार हमेशा दहकता रहता है आपका वहां जाना ठीक नहीं है दिल्ली से बॉंबे क्या मैं यह सुनने आया हूं कि मैं अपने ही राजे में खुले आम नहीं गूम सकता अम सॉरी तुसे सर पर अगर यह बात आपनेता उनने पहले सोच ली होती तो आज यह नौवत ही नहीं आती आजादी से आज तक वहां के लोग ना तो फेले हैं न बड़े हैं बस सिकुड़ते ही जा रहे हैं अपनी ही गरीवी में लाचारी में उनके गुष्चे की लहर सहलाब बन चुकी है सर पुलीस साथ है तो फिर डर कैसा जितने पुलीस वाले हैं उससे ज्यादा तो गलिया है वहां पर किसी सर फिर ने चपल मार दी तो हम आपकी सुरक्षा की गरंटी नहीं दे सकते अगर पुलीस सुरक्षा की गरंटी नहीं दे सकती तो फिर और कौन देगा सर एक आदमी है कौन है वो सुल्तान मिर्जा कर दो कर दो कि आप लोगों को किसी भी प्रकार की परिशानी हो तो मुझसे कहिए कि मैं आप लोगों के लिए ही यहां आया हूँ कोई कुछ नहीं बोल रहा है सब घोरे जाने है अपचर दाना पहोगों को आप लोगों का लोगों कर दो नहीं बोल राए सुल्तानility सुल्तान राए सुल्तान राए कि द particulierник Klein कि देव आी ठाव, कि देवां! कि द lawyerまり How Camerati कि देवाख, कि देवाख, कि देवाख, ग्रावार ग्रावार मंधुट कर दाला हुआए कि अधना हुआ अधना हुआ है कि सरकार कुछ चल के तुम्हारे पास आइए सुन लो क्या कहती और हुआ है सब सुन रहे हैं पॉलिटिक्स में जाओ जीत जाओगे अगर अमारा कैबिनेट पॉलिटिक्स में आ गया तो आपका कैबिनेट का बाडियों के भाव बिखते हैं जिन्दगी हो तो स्मगलर जैसी सारी दुनिया राख की तरह नीचे और को दोएं की तरह ऊपर ऑजिध inland अंस्तै algún बात में दूर्डम एथी लेकिन स्मगलर बने का अदम हर किसी में नी होता नया नया मुल्ला अल्ला अल्ला बहुत करता है सुल्तान ने काम क्या दे दिया उसकी सारी बात ने ठीक लग रहे हैं सुल्तान ने जो दिया है वो सरकार भी नहीं दे सकी, रोजी रोटी, तो बोल गटू, कौन बड़ा, सरकार या सुल्तान, अरे तुम लोग जिसकी तरफदारी कर रहे हो ना, वो सर से पाउं तक पापी आदमी है, सही गलत का तोल मोल करने वाले हम कौन होते हैं, हां, वो एक स काम के बीछे कोई न कोई वजय जरूर रहती है, हम, वजय तो है, पैसा, हां, और इसे भी, जल्दी, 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 पैसे कमाने का भूत सबर रहता है, बात सिर्फ पैसो की नहीं है, इस खेल में जो पावर है न, उसका नशाई अलग है, अपनी दुकान की अगर अगर मैं तेरी जगहे पे होता न, तो इन स्मगलर से इससे आगे की दोस्ती तो कभी नहीं रखता, मैं भी दोस्ती नहीं रखना चाहता, सिर्फ बड़ा बनना चाहता हूं, फिर उसके बाद, सारी दुनिया राख की तरह नीचे, और खुद्धोएं की तरह उपर, मेरे जेवर चोरी हुए न, ये उसके आगे कुछ भी नहीं, और आप क्या खड़ी-खड़ी मुस्कुरा रही है, हमें जर और जेवर दिखाएंगी आप, सुन, इधरा, तुम्हें मेरे जेवरों की फिक्र होती ही, तो इस वार तुम पुलिस स्टेशन बेठे होते हैं, चा ये तुम क्या रही है, अरे देखो, रामन, ये मेरा हार है, मेरी निशाहने लगी है इसमर, चलो ताले से, चोर कमी ने, जालो जब रही है, हम अपको कुछ नहीं कह रहे हैं, और आप हमें चोर चो कहे जा रही है, ठीक है, तुने नहीं चुराय होगा, लेकिन किसी चोर से तु लिया होगा, तुने, जोब लेखो, मेडम, अरे मेरा हार पहना हुआ है, मेरे घर से चोरी हुआ था, पूछिए से का रही है, पिर दे खाव् 06ầh, ये ये भूखव नहीं है, ये हार हमें छोईब ने टिया है, येसमал ने पहुँद खाव् 06, आपे जोग और जा भो जो को अलना जाकर देको समान हे भी अपेज़ का लीच का लीजित का रही हमानों भी जई का लिये अँचे पैसे हम रहे हमारा सम on सब्दून तूदाब जाल दे लिए लिए लोग भुलिस को प्रवाइश शुल्तान भाई यह गोड़ों पर पैसे लगाते लगाते अगधे पर कब से लगाने लगे तू बोद यह ना इसने सब जेटी हे तो पांतु मरे गई ऑएक एसान मानना तो दूर तेह वर देखो साब के एसान अभापर किया था मुझ पर नहीं कि अपने साथ काम करने दो फिर देखो और प् Sell Music पतार पैसा क्राइब नुकसान का पैसा अदुगणा वापस नहीं किया तो जो कहना यह दंदा आम का बाग है कि चार पथर जेब में डालिया घुज गया है कोई भी धंदा आदमी की हिमत से बढ़ा नहीं होता इव मत बता ही नहीं देखाई जाती है इंदात व अगब पाल तुबो कर दो नहीं तो नहीं तो माड़ा देंगेंगेंगें अज़्टी लेरोसे टकराएगी तोई किनारी नसीप होंगे कर दोको माड़ाгिएंगेंगेंगेंगेंगेंगे दोग आझेंगेंगेंगेंगें विद्ठीे केमश माड़ागी ल माड़ां चके कि एपके को शायाएगी आप इने कहा था ना एक बगवान चुन लेना चुन लिया आप बोलो आप सही इनसान चुनने की नज़र रखते हो या नहीं क्या का तुने कुछ नहीं आज के बाद तु सिर्फ भई बुलेगा जो मैं सुनना चाहता हूं चंदरो चिवर इस शकाथ चैए एक काम सिखाव एक चैए अड़ अज़ता यहीं और नहीं अदमीं ट्यडा लगता लगता था थे लगों का मारा देंद हम्या तंद क्या का मैं यह जरूर कुछ बढ़ा करेगा क्यों कि इसे जिन्दगी से जादा अपनी जीत प्यारी है साहब मुझसे बड़ी गलती हो गई शोय भी सुल्तान के गैर कानूनी रास्तों पर चलने लगा है मैं क्या करूं साहब कुछ समझ में नहीं आ रहा है गुफा में अंधेरा कितना ही हो खान किनारे पर रॉष्णी जरूर होती है शोय को अभी सुल्तान की चमक के आगे कुछ दिख नहीं रहा है जिस दिन चमक जाएगी आकल आ जाएगी और फिर हम में से एक है कुछ होने थोड़े देंगे उसे तुम चिंता मत करो कुछ लोग अपना बुरा वक पीछे चोड़ने के लिए बहुत तेज रफतार पकड़ लेते हैं शोड़ने में से एक था हर कंप्लेंट हर फाइल हर रिपोर्ट पर उसका नाम आने लगा था तब मुझे लगा कि अपने खान का लड़का है तो शायद सुल्तान वर्दन पठान विश्नु और वर्गिस इन पांचा को खतम करने के लिए शोए पोहरा बन सकता है और यही मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल थी कोईले की खान में में मेशाल से रोशनी करने चला था जारो तरफ आग लग गई अब यह लोखन का ताला है कोई खादी की जेब नहीं के ब्लेड मारा हो माल है अरे तु रुक ना अपने को दो डाउड है एक मिरिट में बिना चावी की यह ताला कोई खोली नहीं सकता तू बेकार की बात करना बंद कर और सुन वो वायर दे यह वो वायर दे ना आँ यह क्या है कि यह जिए एक तो पुलिस का समाने तू कासे धब कि लाइसे तू एक काम कर फेक देश को अपने में कोई काम नहीं है यार इसका फेक देख दे यह घोड़ा एक होड़ा पड़े-बड़े सिंदीकी के रेस हाँ जाते इसके सामने है इसके लगाम जिसके हा जड़ जाती है या खेलने बाला या खेलने बाला है या मैंने उंगली दुबाई और वहां तो खदम नहीं है जब मैं और यह सुल्तान मिर्जा के साथ खड़े होगे ना तो उसकी ताकत दुख नहीं हो जाएगे दुख नहीं आदमी शिराब पीने के बाद रोमेंटिक हो जाता है चांद तारों की बाते करेंगे करता है और एक तुम हो कि फ्लेश बैक में चले जाते हो जो अपने बीते हुए कल से भागता है वो सिंदीगी की रेस कभी नहीं चीतता अब दो साल होगे मुझे तुम्हारे साथ रोज शराब पीते हो रोज सुल्तान मिर्जा से मिर्जा गालिब बन जाते हो इंसान को वक्त के साथ बदलना चाहिए वक्त भी कहां बदलता है सिर्क उसरता है तुम्हारे हाथ में होता तो तुम क्या बदलते तुम्हे छोड़के सब कुछ एक्स्क्यूस मी माम ऑट्रफ प्लीज थैंक यू मैं हमेशा इसे अपनी दिल के पास रखंगा गल्ती से खथ नहादा है थैंक यू सो मच एसे ही बटा हुआ हिंदस्तान तो टुकड़ों में अमीर ने हजार का नोट भाड़ दिया उसे कोई फरक नहीं पड़ा और गरीब ने तो आज तक हजार का नोट देखा ही नहीं होगा मेरे बात से का इदिया है तुम्हारे उपर एक फिल्म बननी चाहिए बनने से पहले ही सूपर हिट है अब तो मुझसे एक्टिंग करवाओगी एक्टिंग किसी और से करवा लेंगे वोने अलर का है ना अमिट नया सूपरस्टार बहुत सूट करेगा उसकी आंखे भी तुम्हारी तरह है बहुत बोलती है खाना ओड़ करें हम यस खाना कैसा है गरम तेरी तरह हमारा मतलब है अधिसा डम्हार नम्गीन और तीखा तेरी तरह है क्या तो तुम भी ना पता भी नहीं चलता है सच किह रही है हमें बना रहा हो अ ज непनार्य होته क्ये विक भाक करें है तो जब रहने जब उन उने बनां वहां तो ड़ बात को सच ममन लेतिया अ कि अब अब बनाओगे तो नहीं हम पूछो कि पुछो कि पुर्वाली बात भुबारा नहीं होगी नहीं है कि अब दोबारा कि ना तो अस हार की बात करना ना मेरी हार की अब पुजे अबस चीतना है आगे बढ़ना है वो वो कली वो महला वो काम सब छोड़ दिये जो बजे पीछे खिछ देते है खाना तो खालो नया घर लिया ताकि तुम्से उस उस भीर भार मेंन मला अपड़े एक पर आप कर दो खाए यह नाइलॉन सिल्क शरट है पता कि ता आप बेंगा है है इस घर में डूबवान है फोन है कितने खरों होता है क्या है सब तरक्की सुम्तान मिर्जा के लिए काम कर रहा हूं मैं जानती इसका मतलब है जानती हूं और हमें यह बंजरा कि उसकाम में कितना खत्रा है हुआ है इस आख हो है शल्तान को थीन पान गर्जल उडावला मनिया है उसने खेजिये एंटनल को अपना पूरा प्रोक्राम मारोम इए डॉ-डॉल कियो मनिया है एकनल के कान में उसमें मुता होगा एगनिल को पता है ना, तो सारी सड़के खोड डाली होंगी उसना, अरे वो अपनी गारी निकल नहीं नहीं देगा, तो क्या करें, बर्धन के पैसे लोटा दें, अरे अरे पनी जो की माँ भीने एक होजागी सुल्तान भाई, आज जो जुक के सलाम करते हैं, कल दूर सी खोड आफिस के निकल जाएंगे, तो क्या करें, यह बड़ी-बड़ी बाते करना बड़ा सान है, लेकिन यह काम नहीं, करना हो क्या है, चेकने कड़ा के निकल जाएंगा, और क्या, ए चंद्रू, दिमाग से काम ले जरव, हे, प्लान करना होगा कुछ, जिस काम की जबान आपने दी थी, पहले उसे खतम कर दो, फिर जो हमारे खिला जबान चला रहा है, उसे पिकाट देंगे, और यह दोनों काम मैं कर सकता हूँ, जीते की रफ्तार से, अजगर की पकड़ से, और सुल्तान के दिमाग से, कोई नहीं बच सकता, यह काम इस लड़के ने किया है, बर्दन, अबर मैं होता, तो माल यहां तक पहुचता ही नहीं, क्या सुल्तान, तुम काम हाथ में लो, और वो पूरा नहो, यह मैं नहीं मान सकता, यह तो मानोगे कि आज मेरा जनम दिन है, आओ, केक काट दे, पहले बताने का था ना, मैं तेरे लिए अच्छा से घ्रिप लेगे आता था, बोल, बोल, क्या चाहिए तुझे, बोल, मांचिस है, मांचिस, यह ले, यह सुल्तान, यह तुने क्या किया, है, बागल हो गया है तू, अरे तेरे को मुनाफ़ा जादा दिखाई दे रहा है क्या इससा जादा चाहिए तुझे तुझे तो बॉल मैं देगा तेरे को बर्दन मैं उन चीजों की स्मगलिंग करता हूं जिनकी इचासत सरकार नहीं देती उन चीजों के नहीं, जिनकी इचासत सभीर नहीं देता उस काम के बाद शोएव नहीं रुका उसका नया दिमाग, उसकी नहीं सोच, उसे धंदे में काफी आगे ले गई उसने एंबुलेंस में सोने की स्मगलिंग शुरू कर दी लोगों में भी उसका खौफ बढ़ता जा रहा था पर मैंने आखे बंद कर रखी थी क्योंकि शोएव सुल्टान के करीब आ रहा था शोएव को एक आदमी की तलाश थी मेरा खबरी जोनी के बीच रहकर उन्हें दोका दे रहा था सल्दान यह बज़े क्या हो रहा है कुछ नहीं हो कर तो में रहते हैं पाटरिक जल्दी पाटरिक जल्दी पाटरिक यह रूप गाड़ी में मरीज है तोड़ा अरजन्ट है अस्पदाल जाना है हमें जाने दू बाहर निकल सुना न तुने जाने दे लगता है तुने नहीं सुना अब एस साले एम्बूलेंस में सोना लेके जाते हो और गाड़ी में मरीज पुलिस को क्या यह उकूब समझ रखा है जल बहार निकल एट राइबर चल्गाड़ी केडिकी खौल और तलाची दे वरधी तलाची लेनिया तुझाड़ी के तुझे गाड़ी के तुझा गुरा को ना देक जुद एक जह कुछ दो देक जोड़ा जला प्रकान चल्टेक ज़ेक कड़ी ज जल्दान जल्दान प्रफ्रिंग कोंजनेटल हार्ट डिसीज़ मैं समझा नहीं मतलब उनके दिल में छेद है अक्सर ये बेमारी बच्छों को मां के गर में ही लग जाती है बच्वन में पता लग जाता है तो अब इस बेमारी का कोई इलाज नहीं है बस कुछ और साथ I'm sorry, I'm really sorry जितना हो सके उतना खयाल रखे आप उनसे मिल सकते हैं अए शादी करो की पच्छे जिन्दगी बेवफा है ये माना मगर छोड़कर राह में जाओगे तुम अगर छीनना मूगा मैं आस्मा से तुमें सुना होगा न ये दो दिलों का नगर तु तु तेल ने पंपई का और पंपई मेरी महभूबा तुछ से मैंने बहुत कुछ सीखा है हमेशा तेरी लेरो की तरह चलाओ बेपाक ना किसी की सुनी ना किसी की चलने थी परगरती ये हुई कि मेरा प्यार थोड़ा सा बढ़ गयागी अब तो ही पता किसे दिल से लगा हूँ तु धन्दा छोड़ने की बात कर रहा है बंबाई ने मुझे जो कुछ दिया है हो सब मेरी रहाना के लिए छोड़ सकता है कोई फिक्र नहीं है फिक्र है तो सिर्फ इस बात की कि बंबाई का दिल बहुत बड़ा है तरतां को इसे तोड़ना दे आज तक सब लोग चुप हैं सिर्फ अमारे धन्दे की वज़े से दंदा छोड़ दिया ना सब की आवास खुल जाएगी मैं छो खुछ भी हूँ अपने धन्दे की वज़ए से नहीं एपने फैसलों की वज़ए से हूँ आज तक इस शहर को मेरा हर फैसला माना है और आगे भी मानता रहेगा नहीं सल्थान अगर हम धंदे में नहीं रहेंगे, तो जिन लोगों की गर्दन आज तक हमारे सामने उठी नहीं, उनका हाथ हमारे गिरबान तक होगा. उसके बाद, दर खतम, विचद खतम, कानून हमारे पीछे है. इन चीज़ों को काबू मेरपने के लिए थंदा नहीं तिमाग चाहिए. मैं अपने सिंदगी का तरीका बदल ले जा रहा हूँ. तेवर नहीं. आज फिर मैं बख रहा हमेशे मिली भाई. सलाम. यह बचारी इतना नहीं नाची होगी, जो इसमें शराब थी. तो अब इतना क्यों गुम रही है? भाई, आम तो बस यूँ ही खेल रहते हैं. तो खेल? भाई, अगर आप नहीं मिलते तो मैं मिट्टी में मिल जाता है. जब तक नालो ना केल नहीं लगती. हर गोड़ा खचारी लगता है. इस घुड़े के लगाम जब तक आपके हाथ में हैं, ना यो रुकेगर ना बैठेगा. तो कान से नहीं, दिमाग से सुन. मैं दिल्ली जा रहा हूँ. मुझे आने में थोड़ा वक्त लगेगा. तब तक यहां का दंदा, तू संभालेगा. और याद रखना, ना ही यह विरासत है, और ना ही खहरात. कुशिश करूँगा. इस बार शिकायत का मौका न दो. मौका मिलेगा भी नहीं. सुल्तान ने शेहर को पांच लोगों में पाड़ दिया है. अधरॉपती. तू पिने के बाद कुछ भी बोलता है. मजाक नहीं, जावद. इस शेहर को चलाने के लिए सिर्व दो लोग जाई है. सुल्तान और मैं. बागी पांडू सब बनवास चाहेंगे. तू करना क्या चाहता है? इसे चूमना चाहता हूँ. पाहों में भरना चाहता हूँ. खेलना चाहता हूँ. वो सब करना चाहता हूँ, जो मेजे उपर तक लेके जाए. सुल्तान से भी ज्यादा उपर? उससे उपर नहीं तो उससे कम भी नहीं. कि लोग सुल्तान को स्मगलर केके बुलाते हैं, सुल्तान मुझे डॉन केकर बुलाएगा, और मुझे अपने कले से लगालेगा. मेरी नजर से देख जाविद, ऐसा लगता है किसी और की महभूब आपनी मुठ्धी में आ गई हो. मुठी खुल गई, तो मैभू बहाद से निकल जाएगी. इससे मसल दूगा, लेकि निकलने नी दूगा. और कितना टाइम लगेगा? मंत्री जी थोड़े व्यस्त है, मिलेंगे, थोड़ा रुकना पढ़ेगा. शोहब भाई एक काम है, जो सिर्फ आप ही कर सकते हैं. मुझे अपने भाई को मरवाना है. काम खतम होने के बाद मेरा आदमी तुम्हे ये सुपारी का तुकड़ा दे देगा. जोड़के देख लेना. और माल देतना. काम होतो जाएगा. अब सुपारी लिए तो चूनानी लगाऊंगे. काम है. प्टारा झाल प्रच प्रफ्णती युन करत जगए कर दोगती है नह राख अप्र ल कर दो रहा हो प्रशाइ़ नहीं है फिर दो अवानार को अब रहा हुआ क्किल्स का भावना टेसा भाव प्रभाव के लामाना के लामाना क्व। यह पहली सीडी है जाविद, देखना सुल्तान के लौटने से पहले मैं इस पांच लाग को पचास पर कैसे पदलता हूं सर, सुल्तान साहब आपसे मिलने के लिए रोज आ रहे है, क्या जवाब तू? मैं कौन हूँ, क्राय मंत्री, और वो? बंबई का एक मामूली गुंडा, उसे क्या लगता है क्या मुसके लिए आप बेकार बेठे हुआ है, पैठाने दो उसे शराप बेषने के लिए कोई मंतर नहीं पढ़ने पढ़ते हैं, जुसे वर्धन जानता है ये काम इतना असान है की चंदरू भी कर सकता है आज से अपनी भट्टी होगी, अपना मुनाफ़ा, ए, कालिया को बुला सुल्तान भाई, हम सबको भट्टी में डाल देंगे, तु जानता है कि कालिया के नाम से कितना तब जाते हैं एक पैसे का भरोसानियों ने कालिया पर, उनका भरोसा मुझ पर है, इसलिए अपनी कुर्सी पर मुझे बिठा है जो बोला है वो कर, दिमाग नहीं तो मच जला सुना है सुल्तान मिर्जा के नाम से पूरी बंबई कापती है, लेकिन ये तो यहाँ बेगी बिल्ली बन के बैठा है ऐसा है, एक दिन जब ये बिल्ली पंजा मारेगी ना, अंदर जो गंजा बैठा है, चुहे की तरह बिल ढूरता फिरेगा यहाँ बात है, बड़ा खतरनाक आदमी है तो हलके मामदल चुगरे बरस हो गंज चलाना बहुत हासान है, लेकिन उसको समाल करखना बहुत मुश्किल है हमारे दंदे में आज तक किसी ने इसको इसको इस्तेमाल नहीं किया है वक्त तेजी से बदल रहा है अगर धंदा शांती से करना है तो दमाके तो करना ही पड़ेंगे ठीक, तो सुल्तान के आने तक रुक जाओ अगर मैं रुक गया तो दुनिया आगे निकल जाएगी बर्धन और पठान ये लोग बाजी मार जाएगे वो लोग हमारे दुशमर नहीं है शुएब आपके खराटे भी आपके भाशन की तरह हैं लंबे लंबे तुम यहां कैसे है पंत्री अभी तक हम इतने मामुली भी नहीं हुए इससे पहले कि मैं तेरी आखे हमेशा के लिए बंद कर दूँ अपने सारे धंदे बंद कर दे पेरे जैसे कपड़े पहनके तू सुल्तान मिर्जा तिक तो सकता है लेकिन बंद नहीं सकता पेट्रिक शेयर साफ़ जी शुए बपस करो और मत बियो हाथ हाथ निए उठाना चेहे था पच्पन में अभबा ने मुझ में हाथ उठा के मुझे उनके खिलाफ कर दिया था ना तो अब मैं बच्चा हूँ ना सुल्तान मिर्ण अभब मुझे लगा बाप से साधा मेरी इससत करता है इसलिए उस पे थंदा चोड़ा लेकिन उसके फितरत में दोका है बाप को दोका दिया मुझे दोका दिया मुम्तास को दोका देगा एक तरे शेहर को दोका देगा गलती मेरी थी मैंने सोचा था हम दोनों मिलबाट के राज कर लेंगे लेकिन राजा सिर्फ एक ही हो सकता है मैंने उसे अपना सेभाही बनाया वो शेहर का राजा बनने चलाए इस शेहर पे सुल्तान का नाम ने लिखा है कि वो जो जाएगा वैसे होगा वर्धा ने कुछ करना चाहा उसे रोक दिया मैंने कुछ करना चाहा मुझे रोक दिया खादी अखीड़ा काटा है नेता बनेगा यह दंदा स्पीकर के आवासे नहीं गोली के आवासे चलेगा पैसे के लिए गोलिया चलाई खून बहाया चेनों के लिए उको खोड़े की आदत लग जाए और में लगाम डरना मुश्किल हो जाता है इसका मतलब इस रास्ते पर इतना आगे निकल चुका है कि उसे रोकना नमूम्किन है शोय आगे बढ़ने से पहले सोच लो कहीं यह रास्ता गलात तो नहीं यह रास्ता भी मेरा यह और यह शेर् भी मेरा ओगा समझी क्या हो गया तुम्हे शोय अधर लग रहा हमें कैसी बाते कर रहा हो हम सूचते थे हूद सबसे अलग हो पाराम हमे लगते हां तुम्हें जानते ही नहीं कॉन हो तुमражां शोय बस बहुत हो गया सवाल जवाब अब देखना ये कि हांक मिला के बात करता है या पीट पीचे बाहर रात की सोच बहुत काली होती है शोय जाकर सोचा तुम जाकती रहना मुझे नेनी आई तो वापस तुमारे पास ही होंगा सुसकान वाई कहा रहे हम चलते ना साथ में हां पिर जैसे का प्रेपकर के तु सुल्टन में सा दिक्तो सक्दा लेक्षित पने सक्दा कि अन्दर आजाओ तो तो दुष्मन है दोस्त ने हात उठाया है तुष्मन बढ़ा रहा है सोचो मत बैठ जाओ सुल्टान तुम्हारा रफ्तार से डर गया है उसको मालूम है कि तुम अपना रास्ता खुद बनाएगा इसलिए तुम्हारा हिम्मत को बढ़ाने की वज़ाए वो तुमको दबाना चाहता है वो बदलाव से डरता है अगर हमें आगे बढ़ना है तो सुल्टान को रास्ते से हटाना होगा एसला तुम्हारा है याद रखना जो वक्त से हाथ नहीं मिला था वो वक्त गुजर जाने के बाद अपना सिर पकड़ के रोता है सुल्टान को मौत भी सुल्टान वली देंगे कल उसकी राली है लेकिन वापे शोर नहीं मातम की खामोशी होगी लेकिन याद रहे अगर सुल्टान बज़ गया तो हम सब खत्म अबू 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 दर ना सका मौतास बिटा क्या हुआ अबू सुल्टान को मारने के लिए अब कुछ कीजिए रोकिया हुने हमें बहुत डल लग रहा है तुम घर जाओ मैं कुछ करता हूं हाँ तुमने सरकार में आने की सोची और सरकार ने भी गलत काम शुरू कर दिया तुम जैसे को शामिल करके जब दोस्त बना के काम हो सकता है अगनल सहाब तो फिर दुश्मन क्यों बनाएं आज मैंने सरकार को भी दोस्त बना लिया अगर ये गलत काम बन नहीं किये न तो ये नया दोस्ती तुमें सबसे बारी बढ़ने वाला है आदमें हालात बेगाड़ने के लिए बुरे काम नहीं करता है हालात सुधारने के लिए करता है क्या आपके इन हालात में जरूर सुधार आएगा हर जल में पानी होगा तुमारा मतलब है कि हर कोई अपने हालात सुधारने के लिए बुरे काम शुरू कर दे सर हर कोई गलत काम ना करे इसलिए किसी ना किसी को तो सुल्तान मिर्जा बनना ही पड़ता है कुछ लोगों की मतद करके तुमें लगता है कि तुम मसीह बन गए हमारी पार्टी ने आपी के एक हमदर्द को चुना है और वो है सुल्तान मिर्दा जवाब मिल गए ने जाहाँ यह कोई और सवार है मनने मैं जब बच्वन में भाशन सुनता था तो सोचता था नेता को पत्थर मारूँ और भाग जाओ जवाब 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 लाउड स्पीकर की आवास सुनकर कभी अमीरों ने जमघट नहीं लगी गरीब हमेशा किशे चले आते हैं यह सोचके की आज उनके मत्तब की बात हो लेकिन आच कर कुछ नहीं हो वो बोलकर चुप हो गए और हम चिलना दिरेंगे एगनेल सब सुल्तान को यही मारने का प्लैन है क्या कौन आइद मियां जो कि सुल्तान पीछे नहीं एटेगा हमें शोईभ को ही रॉकना पड़ेगा सोईभ तुम जाकि की वाँ डाष के सामने ख़डए रो अपने आक के कुली रखना तुम अपने आद्ने को दे के पीछे से आओ और आजादी तसे खामीरों को मिलीं बाकी सावाज भी गुलाव हुए पहले अंग्रेजों के थे अब गरीबी किया है हर किताब की किस्वत में लाइबरी नहीं होती हुए कुछ किताबे खबाड़ी की दुकान बें मिलती है हम सब उन किताबों में सब्सक्राइब आज तक आप लोगोंने मेरे यहां फर्याद तब की जब आपकी किसी ने ना सुन ना पुलिस ने ना सरकार ना उन सब के बाद आप मेरे पास आप लेकिन आप सबसे पहले सबसे पहले मेरे पास आप अम्मे मुझे पिस्टॉल चाहिए गर पे है ना बिटा अम्मे मुझे वो चाहिए मैं अपने काम करने का तरीका बदल रहा हूँ तेवर नहीं है यह सारी जगा सील कर दो तो चाहिए तो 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 दो नहीं मिल गया जब तक शोयभ है खत्रा है दोनों पकड़ा गया प्लान फेल अब सुल्तान को धर नहीं बार सकता कि मैं आया यहां अपने लिए जरूर था लेकिन अब लगता है जब तक आप लोगों के सपने पूरे नहीं होते कि मुझे वनी नहीं है गला कि वहां दो तो तो दुआ घी नहींचा जानाивать कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कव We're... Ambulence! Ambulence! We're... We're... Ambulence! Call Ambulence! Call... आज बंबई तबाह हो गया है वो बंबई जो सुल्तान की महभूबा थी जिसे शोएब अपने काबू में रखना चाहता था और मैं महफूस सही और गलत के बीद चुनना आसान है लेकिन दो कलत लोगों में से एक चुनना बहुत मुश्किल और ही मैं चुप गया माफिया के लिए जिम्मेवार नहीं है शोएब को बनाने में पुलिस भी उतनी ही को निगार है